मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी की जानिब से पेश किए जाने वाले इस एक ख़ास मुलाकात प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, आप तमाम लोग बखूबी वाकिफ़ होंगे आयुष मिनिस्ट्री से। आयुष एक पांच लेटर पर मुश्तमिल वर्ड है, यानी A stands for Ayurveda, Y stands for yoga and naturopathy, U stands for Unani, S stands for Siddha और इसके साथ साथ एक और सौ रिग्बा और साथ साथ एच स्टैंड्स फॉर होम्योपैथी। ये तमाम छः ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम हिंदुस्तान के क़दीम ज़माने से चले आ रहे हैं। इन तमाम मेडिसिन सिस्टम में यूनानी मेडिसिन सिस्टम भी शामिल है जो आयुष मिनिस्ट्री के तहत काम कर रहा है। इस आयुष मिनिस्ट्री के अंडर एक डिपार्टमेंट क़ायम है। इस डिपार्टमेंट का नाम है Central Council for Research in Unani Medicine. इस CCRUM के director general doctor Zaheer Ahmed साहब हमारे दरमियान आज मौजूद हैं। डॉक्टर ज़हीर अहमद साहब, आपका Instructional Media Centre MANUU में मैं तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ, वेलकम करता हूँ।
शुक्रिया।
डॉक्टर ज़हीर अहमद साहब की इब्तदाई तालीम यानी BUMS की degree government Unani medical college Chennai से हुई और उसके बाद MD की डिग्री आपने National Institute of Unani Medicine Bengaluru से मुकम्मल की है। फ़िलहाल आप CCRUM के डायरेक्टर जनरल की हैसियत से खिदमत अंजाम दे रहे हैं। डॉक्टर साहब, आपसे पहला सवाल ये रहेगा, यूनानी मेडिसिन की तहक़ीक़ और तरक्की में CCRUM का क्या कंट्रीब्यूशन रहा?
CCRUM शुरू दिन से जो है भारत की सबसे बड़ी जो है तहक़ीक़ी जो है इदारा है और यूनानी की जो है कि तरक्की के लिए जद्दोजहद शुरू दिन से करता आ रहा है।
जी।
तकरीबन इसके जो है तेईस पेरिफेरल सेंटर्स हैं जो कश्मीर से लेकर जो है केरला के जो है मोड़ तक जो है फैली हुई हैं इसकी शाखें।
हम्म।
मेन फोकस एरियाज़ हैं, रिसर्च एरियाज़ हैं, वो है pre clinical and clinical research है, फिर ड्रग स्टैंडर्डाइजेशन रिसर्च है, और तीसरा है survey and cultivation of medicinal plants research है, और चौथा जो है लिटरेरी रिसर्च है, और पांचवा जो है वो फंडामेंटल रिसर्च है, besides information education and communication activities.
जी। अच्छा।
तो इनके ज़रिए जो है रिसर्च का काम अंजाम दे रहे हैं, यूनानी मेडिसिन को लेकर जो है तहकीक कर रहे हैं। यानी वो चीज़ें जो किताबों में मुरत्तब हैं उसको मंज़र आम पे ला कर ला कर लोगों के फ़ायदे पहुंचाने के लिए हम उसको साइंटिफिक तरीक़े से जो है उसका जो है वैलिडेशन कर रहे हैं, ताकि जो बात किताबों में कही गई है वो वाकई जो है क्लेम्स जो है सच हैं या गलत हैं, फैक्ट्स को हम जो है वैलिडेट कर रहे हैं साइंटिफिक मेथड से।
जी। जी हाँ।
और इस तरह हमने जो है आ, कई डिजीज़ में जो है सिग्निफिकेंट लीड्स जो है हमने लिया है। जैसा कि जानते हैं कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस एक बहुत ही जो है कठिन बीमारी है जिसका इलाज जो है अभी तक नहीं है, बट उसके लिए जो है यूनानी मेडिसिन में बहुत अच्छा जो है इलाज हम अपने सेंटर्स के थ्रू किए हैं।
हम्म।
इसी तरह रूमेटॉइड आर्थराइटिस, इसी तरह इन्फेक्टिव हेपेटाइटिस, इसी तरह chronic sinusitis, bronchial asthma, vitiligo, psoriasis, eczema, filariasis, इन चीज़ों पर जो है ऐसे कुछ कारनामे जो है CCRUM की है जो पिछले तीन डिकेड्स में, तीन तीस साल में जो है जो काम हुआ है उसको, उन दवाओं को हम जो है अब अपने पेरिफेरल इंस्टीट्यूट्स के ज़रिए बहुत ही कम दाम में post trial access OPD के नाम से जो है इन दवाओं को जो है मरीज़ों तक जो है पहुंचा रहे हैं हम।
आर्थराइटिस, आर्थ रूमेटॉइड आर्थराइटिस। जी
तो ये सारे हमारे जो 23 इंस्टीट्यूशंस हैं उसमें सारे जो है ये दवाइयाँ जो है बहुत ही कम कीमत इसमें जो है दी जा रही है मरीज़ों को, और उससे कई फ़ायदा भी हो रहा है।
अच्छा। हम्म जी।
और इसके अलावा जो है हाँ, इलाज तो जो है बिल्कुल जो है बिलो पॉवर्टी लाइन पेशेंट्स को बिल्कुल मुफ्त किया जाता है इलाज।
और मैंने सुना फ्री ऑफ कॉस्ट भी होता है डॉक्टर साहब इसका। जी जी।
ना सिर्फ ओपीडी का ये रजिस्ट्रेशन मुफ्त होता है बल्कि कंसल्टेशन, दवाओं भी जो है मुफ्त होता है, और इनका आईपीडी का अगर जो है अगर इनको एडमिशन अगर ज़रूरत है तो उसका भी जो है हम जो है आ, उसके लिए भी हम फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं अपने इंस्टीट्यूट्स के ज़रिए। और जो खाना वहाँ दिया जाता है वो भी फ्री है, और जो इलाज मुआलिजा होता है, जो रेजिमेंट्स होते हैं, इलाज भी तदबीर होता है, उसके प्रोसीजर्स भी जो है फुल्ली जो है हम फ्री करते हैं।
हम्म
इसके अलावा हमारा एक मेन जो मैंडेट है वो जो है क्लिनिकल रिसर्च है, यानी जो है इंसानों पे जो है दवाओं को देकर उसका जो है असर देखना।
हम्म। जी हाँ।
तो ये काम भी जो है शुरू दिन से जो है CCRUM जो है करती आ रही है।
आ, इसके ज़रिए हमने अब जैसे कि जिस अमराज का मैंने अभी नाम लिया था, उन अमराज को जो है हमने जो है बहुत ही जो है साइंटिफिक तरीके से, जिसमें बायोमार्कर्स भी जो है इंक्लूडेड हैं, तो हम ये साबित कर चुके हैं कि जो है इन दवाओं का जो है प्री इलाज शुरू करने से पहले क्या था और इलाज करने के बाद जो है उनमें क्या जो है न सिर्फ क्लिनिकल इम्प्रूवमेंट हमको देखने को मिला, बल्कि जो है बायोकेमिकल और बायोमार्कर्स में भी जो है काफ़ी इम्प्रूवमेंट जो है आया है।
हम्म। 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 हम्म।
तो हम इसको आगे जो है ले जा रहे हैं, इसी को हम जो है पैटर्न भी जो है आगे जो है कराने वाले हैं।
डॉक्टर साहब, अगर देखा जाए तो Central Council of Research Unani Medicine CCRUM is at forefront of Unani medical research of India, ये तो सभी जानते हैं। और इस सूरत हाल में यूनानी मेडिसिन की ग्लोबल एक्सेप्टेंस के लिए काउंसिल यानी CCRUM का रोल क्या है और वो क्या कर रहा है?
जैसा कि आप जानते हैं कि आ, India आ, जो है ग्लोबल लीडर है ट्रेडिशनल मेडिसिन में।
जी हाँ।
इस स्ट्रेंथ को देखते हुए W H O World Health Organization भी जो है दुनिया का सबसे पहला global centre for traditional medicine वो India को चुना है।
हो।
तो इससे आप जान सकते हैं कि जामनगर गुजरात में जो है इस्टेब्लिश हो रहा है, जिसकी संग बुनियाद पिछले साल हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर तेद्रोस ने जो है इसकी जो है फाउंडेशन स्टोन जो है वो की थी।
जी हाँ। हाँ।
अब वो उसका काम जो है आगे बढ़ रहा है और हम आज इस पोजीशन में हैं।
हम्म।
और जैसे कि आप जानते हैं कि भारत में सबसे ज़्यादा यूनानी डॉक्टर्स जो पचास हज़ार से ज़्यादा यूनानी प्रैक्टिशनर्स हैं, तकरीबन एक हज़ार सात सौ जो है यूनानी डिस्पेंसरीज़ हैं और छः सौ से ज़्यादा फार्मेसी फार्मेसीज़ हैं यूनानी के। साठ के करीब यूनानी कॉलेजेस हैं, जिससे साढ़े तीन हज़ार बच्चे जो है हर साल जो है बाहर आ रहे हैं।
जी हाँ।
तो एक तरह से जो है CCRUM जो है पायनियर है, ग्लोबल लीडर है यूनानी मेडिसिन में।
जी हाँ। हम्म हम्म।
और इस काम को देखते हुए जो है कई देशों ने जो है आगे बढ़ के हमसे जो है जुड़ने की कोशिश की है। जैसा कि केप टाउन यूनिवर्सिटी जो साउथ अफ्रीका में है, उसमें हमने पहले एक इंटरनेशनल चेयर क़ायम की थी और वहाँ पे सारा जो यूनानी का आज कई जो इस्टेब्लिशमेंट है उसका श्रेय जो है वो पूरा पूरा जो है भारत को जाता है CCRUM के थ्रू।
हम्म। ओ वेरी गुड। अच्छा अच्छा।
और इसी तरह हमने जो है बांग्लादेश में भी जो है एक इंटरनेशनल चेयर जो है हमदर्द यूनिवर्सिटी में जो है क़ायम की है, जहाँ पे हमारे एक्स डायरेक्टर ऑफ हैदराबाद जो है वहाँ पे फिल वक्त वहाँ डिप्यूटेड हैं, वो देख रहे हैं।
हाँ हाँ।
और इसी तरह हमने जो है ताजिकिस्तान के साथ भी जो है हमने जो है एम ओ यू किया है।
जी।
और आगे जो है हम फ्यूचर में हम और देशों के साथ भी जो है एम ओ यू करने वाले हैं।
जी। इस चेयर का नाम क्या रखें डॉक्टर साहब?
तो
Chair
international Unani chair at Hamdard university.
अच्छा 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 राइट,
और आज जो है हम देख रहे हैं कि जो है आ, सारे देश जो है India की तरफ जो है देखते हैं, चाहे आयुर्वेदा के लिए गाइडेंस हो या सिद्धा के लिए हो या यूनानी के लिए हो या सोवारिक पल, तो ये सब चीज़ों के लिए India से ही जो है सारा गाइडेंस जो है एक तरह का जो है हम जो है ग्लोबल लीडर बन चुके हैं।
जाहिर सी बात, जी हाँ, हम्म, सही, हम्म,
बहुत ही हमारे लिए जो है एजाज़ की बात है।
सही, जाहिर सी बात है। आपने ये जिक्र किया कि सिक्सटी मेडिकल कॉलेजेस हैं, ये भी बहुत से लोगों को पता भी नहीं कि सिक्सटी मेडिकल कॉलेजेस, क्या एक एक रियासत में इस तरह से दो तीन चार कुछ हैं सर इस तरह बैठे हुए हैं?
ज़्यादातर रियासतों में है, बट कुछ रियासतों में नहीं है। जब तक ये चूँकि Education जो है वो स्टेट सब्जेक्ट होता है, तो स्टेट की तरफ से जो है जब मांग आती है तब जो है हम जो है उसको जो है आगे लेके जो है बढ़ते हैं।
जी हाँ,
तो फिलवक्त मेजर स्टेट्स में जो है यूनानी का प्रेजेंस जो है है कश्मीर से लेकर जो है केरला तक जो है कन्याकुमारी तक जो है हमारे ब्रांचेस जो है फैली हुई हैं। जैसा कि मैंने कहा है कि तेईस हमारे जो है पेरिफेरल इंस्टीट्यूशंस हैं, जिसमें एक Central Research Institute of Unani Medicine Lucknow में है और दूसरा जो National Institute for Research in Unani Medicine for Skin Disorders वो हैदराबाद में है, जो जो है विटिलिगो के लिए बहुत ही जो है जाना माना जो है इदारा माना जाता है।
जी हाँ, जी हाँ, हम्म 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 हम्म, जी हाँ, जी हम्म,
और हमारे नौ रीजनल इंस्टीट्यूट्स हैं, सारे इंस्टीट्यूशंस में जो है आयुष इंस्टीट्यूशंस में जो है स्टैंडर्ड्स जो है क़ायम किए जाएँ।
जी हाँ, जी हाँ,
इस सिलसिले में जो है हमने भी जो है कोशिश कर रहे हैं और हमारे पांच इदारे जो है रीजनल इदारे जो है वो एन ए बी एच से जो है अक्रिटेड हो चुके हैं।
अच्छा, वेरी गुड, वेरी गुड,
उसमें जो है हैदराबाद की इंस्टीट्यूट भी शामिल है, चेन्नई है, लखनऊ है, भद्रक है और श्रीनगर का है।
हाँ हाँ, अच्छा अच्छा,
इसके अलावा हमारे मेडिकल लेबॉरेटरीज़ को भी जो है एन ए बी एल से अक्रिटेड कराया जा रहा है और उस सिलसिले में जो है चेन्नई, भद्रक और लखनऊ की ऑलरेडी हो चुकी है।
हाँ हाँ, हम्म हम्म
मज़ीद दूसरे मेडिकल लेबॉरेटरीज़ और हमारे पास ड्रग लेबॉरेटरीज़ हैं जिसमें क्वालिटी कंट्रोल स्टडीज़ होते हैं दवाओं के, उनको भी जो है हम एक्रेडिटेशन कराने के प्रोसेस में से जो है गुजर रहे हैं।
हम्म हम्म, अच्छा,
और हमारे पास जो है दो जी एम पी सर्टिफाइड फार्मेसीज़ हैं।
और ये तमाम मैंडेटरी होता होगा डॉक्टर साहब, एन ए बी एल?
बिल्कुल बिल्कुल, आगे आपको जो है बग़ैर N A B H N A B L के जो है आपके कोई काम को जो है मा, मान्यता नहीं मिलेगी।
जी हाँ, नहीं मिलेगी, राइट राइट,
तो ये बहुत ही जो है स्टैंडर्ड्स को फॉलो करना हर काम में बहुत ही ज़रूरी हो गया है।
जी हाँ जी हाँ हाँ। डॉक्टर साहब, आयुष मिनिस्ट्री है, यूनानी हेल्थ केयर और रिसर्च के फ़रोग़ के लिए क्या मदद फराहम कर रहा है?
बेसिकली जो पूरी फंडिंग जो है वो मिनिस्ट्री की तरफ से होती है, पूरी फंडिंग completely funded by Ministry of AYUSH Government of India.
जी हाँ, जी हाँ, हाँ हाँ,
तो अभी हम जो है आ, हाल में जो है आ, सिलचर में हमारा एक छोटा सा जो है इदारा था, उसको रीजनल रिसर्च इंस्टीट्यूट में जो है तब्दील किया गया।
अच्छा।
तकरीबन 50 करोड़ की जो है ख़र्च पे जो है एक बहुत ही शानदार जो है इंस्टीट्यूट सिलचर में बनाया गया है, जहाँ पे जो है एक दिन में 600 से ज़्यादा मरीज़ जो है आ रहे हैं।
हाँ। सिलचर राइट राइट। डॉक्टर साहब एक छोटा सा एक सवाल है, CCRUM का अगर कोलैबोरेशन की बात करेंगे नेशनल और इंटरनेशनल में जो है रिसर्च लेवल का कोलैबोरेशन क्या है, उस पर थोड़ा वजाहत करें।
अभी जो ज़माना है वो रिसर्च बेस्ड एविडेंस का ज़माना है।
जी हाँ।
एविडेंस बेस्ड रिसर्च चाहते हैं, एविडेंस बेस्ड डेटा चाहते हैं हर कोई।
हम्म,
तो उस गरज से जो है हमने पहले से ही जो है कई मेजर रेप्यूटेड रिसर्च इंस्टीट्यूशंस के साथ हमने कोलैबोरेट किया है। मेडिकल कॉलेज अलीगढ़ है, अजमल खान तिबिया कॉलेज अलीगढ़ है, जामिया हमदर्द है, और इसी तरह एमिटी यूनिवर्सिटी नोएडा है।
जी हाँ। हम्म, हम्म,
कई सारे जो है मेजर इंस्टीट्यूशंस के साथ हमने कोलैबोरेट किया है। जितने भी हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं उनको साइंटिफिक इंस्टीट्यूशंस के साथ जो है जोड़ दिया जाए, ताकि ये एक जो काम, क्योंकि रिसर्च हमेशा टीम वर्क होता है और इसमें मल्टी डिसिप्लिनरी जो है एक्सपर्टाइज ज़रूरत पड़ती है, तो वो सारा कुछ हमारे इंस्टीट्यूशंस में नहीं होता है।
सही बात। जी हाँ। जी हाँ जी
तो हम इन इस तरह के जो है रेप्यूटेड इंस्टीट्यूशंस में उस इंफ्रास्ट्रक्चर जो दूसरे इंस्टीट्यूशंस में पाया जाता है उसको भी हम यूटिलाइज़ करने की कोशिश करते हैं।
जी हाँ जी
एक तो जॉइंट प्रोजेक्ट जो है प्रपोज हो, हो, हो रहे हैं।
हाँ। एग्जैक्टली।
जैसा अभी हमने जो है National Institute for Research in Tuberculosis जो ICMR की एक प्रीमियर इंस्टीट्यूशन है, चेन्नई इंस्टीट्यूट को उसके साथ जोड़ा है।
हाँ। जी हाँ जी हाँ।
जोड़ने के बाद वहाँ पे जो है एक ऐसा प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं जिसमें एज एन एडजुवेंट जो है यूनानी फार्मूलेशंस को ATT जो फर्स्ट लाइन ड्रग होती है उसके साथ देने से क्या असरात जो है पैदा होते हैं, क्या वो दवा को जो है और असर बढ़ाने में काम आ रही है या घटा रही है।
हाँ हाँ। राइट राइट। हाँ हाँ। ओ।
पहले हमने एनिमल में किया था, वो कारामद साबित हुई।
जी हाँ जी हम्म
अब आगे जो है पहले तो हम हेल्थी एनिमल्स में किए, अब आगे जो है डिजीज्ड एनिमल्स में देख देखने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
इसी तरह जो है SRM Institute of Science and Technology है जो तमिलनाडु की एक जानी मानी जो है यूनिवर्सिटी है, उसके साथ हमने जो है कोलैबोरेशन किया है।
अच्छा अच्छा। तमिलनाडु। जी हाँ जी हाँ हाँ। हम्म
तो उस कोलैबोरेशन करने के बाद जो है वहाँ से एक कैंसर पर और एक डायबिटीज़ पर जो है प्रोजेक्ट जो है हमने जो है कंसीव किए, कॉन्सेप्ट नोट बनाया, उसको प्रोजेक्ट मोड की शक्ल दी उनके साइंटिस्ट के साथ मिल के।
हम्म हम्म।
अब वो प्रोजेक्ट की शक्ल में जो है सबमिट हुए हैं।
जी हाँ जी।
तो आगे ये सब काम जो है इसी तरह हमने लखनऊ की जो हमारी Central Research Institute of Unani Medicine Lucknow है, उसको इंटीग्रल यूनिवर्सिटी जो लखनऊ में है उसके साथ हमने जो है जोड़ा है।
हम्म हम्म
उनके पास बहुत बड़ा infrastructure है, बहुत बड़ा मैन पावर है उनके पास, तो उसको विन विन सिचुएशन को हम जो है एक्सप्लोर कर रहे हैं और अच्छा जो क्वालिटी वर्क, क्वालिटी रिसर्च जो करना करने की जो है आवश्यकता है उसको भी जो है हम जो है इस तरह की कोलैबोरेशंस के ज़रिए जो है हम बढ़ाना चाह रहे हैं के ज़रिए।
हम्म जी हाँ जी। हम्म हम्म। एक्सप्लोर करें जी हाँ जी जी हाँ जी। फ्यूचर में जैसा कि मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी में स्कूल ऑफ साइंसेस अभी शुरुआत हुई थी 2014 से, अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास पीजी प्रोग्राम्स भी शुरू हुए हैं, पीएचडी प्रोग्राम्स तो चल भी रहे हैं पीएचडी, और बाज़ डिपार्टमेंट में कैंसर पे भी वर्क हो रहा है, जैसा कि ज़ूलॉजी डिपार्टमेंट में हमारे बॉटनी मतलब अपने बॉटनी डिपार्टमेंट में फाइटोकेमिकल एक्सट्रैक्शन का वर्क हो रहा है। हम चाहेंगे कि इन फ्यूचर In future we also want to have some kind of collaboration with your organization.
Definitely मुझे इस बात की हैरानगी हुई कि जो है इतने सारे कोर्सेस हम समझे कि जो है सिर्फ उर्दू लैंग्वेज की को लेकर जो है यूनिवर्सिटी उठी है, जबकि कई सारे कोर्सेज जो है यहाँ पे जो है चलाए जा रहे हैं और चार हज़ार से ज़्यादा बच्चे जो है पढ़ रहे हैं और कई सारे जो है डिपार्टमेंट्स हैं और इसके जो है सैटेलाइट सेंटर्स जो है श्रीनगर और लखनऊ में हैं।
<laughs> जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, जी जी, हाँ हाँ,
तो ये सब चीज़ें देखने के बाद जो है ज़रूर हमारा जो है एम ओ यू पहले से ही है, अब आगे हम और जो है एरियाज़ में जो है एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे।
एग्जैक्टली, हाँ। Thank you, thank you, thank you, thank you doctor साहब। जैसे कि हमारे वीसी वाइस चांसलर साहब स्पेशली ये जो वोकेशनल कोर्सेज की बात जब करते हैं तो बहुत इंटरेस्ट से अभी कह रहे थे कि पीएचडी प्रोग्राम भी शुरू करेंगे। तो till date we have under graduate program as well as PG program, और इंशाअल्लाह अगले साल हम नए नए प्रोग्राम भी शुरू करने वाले हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे स्टाफ ऐसे हैं जो क्लिनिकल एस्पेक्ट्स भी, भी बहुत एक्सपीरियंस है उनका। तो हम चाहेंगे कि कुछ फ्यूचर में botany, zoology department, even chemistry department also wants to have certain type of special collaboration in doing research sir.
Sure, basic sciences का हमेशा जो है इम्पोर्टेंस रहा है।
जी हाँ
आ, हमारे पास ख़ुद जो है ड्रग स्टैंडर्डाइजेशन रिसर्च में जो है फाइटोकेमिस्ट काम कर रहे हैं, जो आ, आ, एक तरफ जो है क्वालिटी कंट्रोल स्टडीज़ कर रहे हैं और दूसरी तरफ जो है एस ओ पीज़ डेवलप कर रहे हैं यूनानी फार्मूलेशंस के।
हाँ बिल्कुल, अच्छा, हाँ हाँ
तो ये काम जो है हमारे ड्रग स्टैंडर्डाइजेशन रिसर्च यूनिट्स के ज़रिए हो रहा है।
हाँ हाँ
इसी तरह जैसा मैंने पहले ही कहा था, survey and cultivation of medicinal plants, ये भी हमारा एक जो है मेन फोकस एरिया है।
हम्म हम्म जी हाँ, जी हाँ,
इसमें सारे जो है बॉटनिस्ट जुड़े हुए हैं, टैक्सोनमिस्ट हैं, फार्माकोग्निस्ट हैं, तो इन सब की जो है अहम रोल है।
मेडिसिनल प्लांट्स, जी हाँ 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 हाँ
जैसा कि आप जानते हैं यूनानी मेडिसिन का जो है शुरुआत जो है वो होती है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस से, कल्टीवेशन से, वहाँ से हमारा ये शुरू होता है।
हम्म हम्म जी हाँ हम्म
तो ज़ाहिर सी बात है बॉटनी के साथ जो है हमारा गहरा रिश्ता है। हम चाहेंगे कि जो है आगे फ्यूचर में भी जो है इस तरह के जो है आपके डिपार्टमेंट्स के साथ भी जो है एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे।
जी हाँ, थैंक यू, शुक्रिया डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, ये यूनानी मेडिसिन के मॉडर्न मेडिसिन यानी यूनानी मेडिसिन हो आयुष मेडिसिन कोई भी लीजिए, इस यूनानी आयुष मेडिसिन के मॉडर्न मेडिसिन के साथ इंटीग्रेशन के बारे में आपकी क्या राय है?
फ्यूचर वही है एक्चुअली।
अच्छा,
अब तक जो है डिफरेंट तरीक़े से जो है काम कर रहे थे हम लोग, जैसे अपनी अपनी फार्माकोपियाज अलग अलग थी, हालांकि काम एक ही है मगर एक ही काम जो है चार बार किया जा रहा है।
हम्म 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 हम्म
आयुर्वेदा में भी काम हो रहा है, यूनानी में भी काम हो रहा है, सिद्धा में भी काम हो रहा है। तो अब भारत सरकार ने जो है ये तय किया है कि जो है फार्माकोपिया जो है अब यूनिफाइड होगी, जिसमें वन हर्ब वन स्टैंडर्ड के नाम से जो है एक पॉलिसी बनी है।
अच्छा, हम्म हम्म
तो क्योंकि जड़ी बूटी तो एक ही है, उसके स्टैंडर्ड भी एक ही है, तो इसमें जो है यूनानी के अद्वियात जो ख़ास तौर से यूनानी से मुंसलिक है उसको भी जो है हम जो है वन हर्ब वन स्टैंडर्ड के अंडर में ले आ रहे हैं।
हाँ जी, हाँ
ये इंटीग्रेशन की एक बेहतरीन मिसाल है।
अच्छा अच्छा।
ओहो।
इसी तरह जो है रिसर्च में जो है हम जो इंटीग्रेशन का सो ये कर रहे हैं, इंट्रा आयुष कोलैबोरेशन की जो बात हम जो है सोच रहे हैं। और एग्जैक्ट एक्चुअली क्या है, चाहे नेशनल हेल्थ पॉलिसी हो 2017 में जो बनी है, वो इस बात पर जो है बल देती है कि जो है in future AYUSH systems has to integrate with mainstream health care at all levels, peripheral, secondary as well as tertiary level, in areas of education, research and health practice.
जी हाँ। hmm hmm अच्छा अच्छा। hmm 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 hmm
But इसके लिए जो शर्त है वो जो है रिसर्च एविडेंस बेस्ड रिसर्च है।
एविडेंस बेस्ड है। हाँ।
तो अगर आपके पास एविडेंस बेस्ड डेटा है, अच्छे आपके पास जो है रिजल्ट्स हैं जो इंटरनेशनली जो है एक्सेप्टेबल हैं, तो वही जो है आपको इंटीग्रेशन करने में जो है मदद देंगे।
हाँ हाँ। हम्म हम्म मदद देगी, बिल्कुल सही।
इसी गरज से हम जो है सारे साइंटिफिक इंस्टीट्यूशंस के साथ हम जो है कोलैबोरेट कर रहे हैं और अपने आप को इस दिशा में जो है तैयार करने के लिए हम अपने आप को जो है तैयार कर रहे हैं इस तरह के कोलैबोरेशंस के ज़रिए।
हाँ हाँ हाँ। जी।
तो आगे चल के जो है जो सबसे अच्छा होगा वो जो है हम जो उसको इंटीग्रेट करा लेंगे।
राइट राइट राइट। हाँ हाँ।
अपने अपने स्ट्रेंथ एरियाज़ हैं उसको उसको भी हमने जो है प्रायोरिटी पे लेके जो है काम कर रहे हैं।
जी हाँ। जी, सही है। हाँ हाँ।
इलाज भी तदबीर हमारा एक स्ट्रेंथ एरिया है, जिस तरह जो है आयुर्वेदा में पंचकर्मा है, इस तरह यूनानी में इलाज भी तदबीर है।
हाँ। हाँ।
तो ये दरअसल जो है ड्रगलेस थेरेपीज़ हैं जो फ्यूचर में जो है एक बहुत बड़ा रोल जो है प्ले कर सकती हैं।
अच्छा। हम्म हम्म।
बग़ैर दवाओं की जो है हम मसाज के ज़रिए, रियाज़त के ज़रिए, हिजामा के ज़रिए, तालीख़ यानी जोंक लगाना के ज़रिए, लीचिंग थेरेपी के ज़रिए, नुतूल है, इनकिबाब है, हाँ, ये सब रेजिमेंट्स जो है ड्रगलेस रेजिमेंट्स हैं।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। ये जो कप थेरेपी, हाँ जी।
तो इनको जो इस्तेमाल करके जो है हम जो है ये बहुत प्रोफिलैक्टिक तौर पे यूज़ कर सकते हैं और थेरेपेटिक तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं।
राइट राइट। हम्म हम्म। डॉक्टर साहब, इतना ट्रेडिशनल मेडिसिन सिस्टम, भले यूनानी मेडिसिन हो या आयुर्वेदा, होम्योपैथी, इतना डेवलप हो चुका है, उसके बावजूद जो है लोग थोड़ी सी खांसी हो जा रही है, ज़ुकाम सर्दी हो जा रही है, तो automatically people move towards allopathy. क्या मतलब वजह क्या है इतना जल्दी मतलब? आ,
नहीं, अब आप वो, वो बात पुरानी हो चुकी है, कोविड के पहले थी बात वो। अब कोविड के बाद जो है फिर भी आप एक कॉन्सेप्ट हमारे पास है ना कि जो है हमारा जो किचन है,
जी जी नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं मैं भी जी हाँ जी जी
किचन में जो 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 चीज़ें होती है, बेसिक चीज़ें, कॉन्डिमेंट, स्पाइसेस हैं, ये सब ये सब जो है कई सदियों से जो है इस्तेमाल होती आ रही है, ऐसा नहीं कि आज नहीं हो रही है।
जी ऑल कॉन्डिमेंट्स है, कॉन्डिमेंट्स स्पाइसेस, हाँ हाँ एग्जैक्टली हाँ हाँ
तो फर्स्ट पब्लिक जो 80% of the world population is dependent on traditional medicine, तो इसमें India तो जो है लीडर है।
हाँ हाँ right right हाँ हाँ
तो जाहिर सी बात है कि इस तरह की रोज़मर्रा जो है जो छोटी छोटी जो है चीज़ें आती हैं उसके लिए अभी भी जो है घरेलू इलाज ही जो है को जो है प्रेफर किया जाता है।
हम्म नहीं सही है, जाहिर सी बात है, राइट राइट हाँ
फैक्ट ये है कि जो है लोग हमेशा जो है जो अपने पास जो चीज़ें होती हैं उसको जो है इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो जो है सौंफ हो या आपका ज़ीरा हो या आपकी जो है काली मिर्ची हो या जो है आपका शहद हो, हल्दी हो, ये सब चीज़ें जो है फर्स्ट इसमें जो है आपको जो है काम आ जाती हैं।
सही सही जी एग्जैक्टली हाँ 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 जी जी। डॉक्टर साहब, एक आखिरी सवाल आपसे रहा कि कौमी और आलमी सतह पर यूनानी मेडिसिन के प्रचार और प्रसार के लिए आपके फ्यूचर स्ट्रैटेजीज और एक्शन प्लान क्या होंगे सर?
ऑलरेडी जो है तकरीबन दो हज़ार सत्रह से यूनानी डे का जो है इनेकाद जो है हर साल होता आ रहा है ग्यारह फरवरी को, जो हकीम अजमल ख़ान की जो है योम पैदाइश को लेकर जो है भारत सरकार ने जो है इस मंजूरी दे दी कि जो है ग्यारह फरवरी वो यूनानी डे होगा।
जी। हम्म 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 हम्म।
तो इसके माध्यम से जो है हम fifty days countdown activities, twenty five days countdown activities, twenty days countdown activities मुख्तलिफ थीम्स पर जो है हम करते आ रहे हैं।
अच्छा।
इसके ज़रिए हम जो है पब्लिक को जो है मैसेज ले जा रहे हैं, नेशनली हम जो है पॉपुलराइज़ कर रहे हैं।
हाँ हाँ।
और यही नहीं, यहाँ यही नहीं बल्कि जो है दूसरे जगहों पे, बांग्लादेश में, पाकिस्तान में, श्रीलंका में, साउथ अफ्रीका में, आ, कई सारे ममालिक में, ईरान में यूनानी डे जो है मनाया जा रहा है इसी दिन को लेके, और ये एकदम जो है बैनुल अक़वामी जो है लेवल पे जो है मनाया जा रहा है।
हम्म हम्म। अच्छा ओ अच्छा अच्छा। हाँ हाँ हाँ।
तो ये कई सारे एक्टिविटीज़ करते हैं हम स्टूडेंट्स के लिए, ख़ास तौर से क्विज़ कंपटीशन, ऐसे कंपटीशन या स्पीच कंपटीशन कराते हैं, पब्लिक में जो है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सैपलिंग्स कराते हैं, और हेल्थ टिप्स जो है उनको जो है रोज़ जो है ओपीडी रिसेप्शन में जो है पाँच पाँच मिनट के लिए हर दिन जो है उनको जो है ज्ञान ज्ञान जो है दिया जाता है।
हम्म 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 हम्म
तो हम ज़्यादा जो है अवेयरनेस प्रोग्राम से के ज़रिए जो है हम पब्लिक तक जो है पहुंच रहे हैं और इसका काफ़ी फ़ायदा भी जो है हो रहा है on the ground, on the field.
हम्म हम्म। अच्छा। On the field also, right right, thank you. हाँ।
और दूसरी बात जो आप, आप फ्यूचर को लेकर बोल रहे थे, इसमें जो है आ, हमें आगे बढ़ने के लिए जो है लैंग्वेज एक बहुत बड़ा जो है हमारे लिए जो है एक रुकावट बन रहा है।
हम्म हम्म
तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा जो सरमाया था वो अरबिक में था, फिर उसको फ़ारसी में किए, फिर फ़ारसी से उर्दू में अच्छा खासा जो है ट्रांसलेशन जो है हमारे पास जो है ज़ख़ीरा मौजूद है।
हम्म हम्म हम्म। जी हाँ जी ज़रूर।
अब अब हम आगे, आगे जो है फ्यूचर में अगर इसको नेशनलाइज़ करना है, इसको ग्लोबलाइज़ करना है, तो ज़ाहिर सी बात है हिंदी में और आगे अंग्रेज़ी में भी जो है इसके ट्रांसलेशन के लिए जो है मैं काफ़ी जो है ज़ोर दे रहा हूँ।
हम्म हम्म हम्म
इसके बगैर तो जो है यूनानी जो है और आगे नहीं पहुँच सकती है।
हम्म। ये बहुत बड़ा मिशन होगा इंशाअल्लाह।
इसलिए ये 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 बिल्कुल जो है मैं इस बात की जो है कोशिश कर रहा हूँ कि जो है हमारे जो सिलेबस की किताबें हैं वो अंग्रेज़ी में हो और हिंदी में हो, ताकि ज़्यादा मासस को इसके फ़ायदे पहुँच सके।
हाँ। हम्म हम्म। जी जी, thank you very much doctor साहब।
Thank you, जज़ाकल्लाह, thank you, शुक्रिया।
नाजरीन, आपने सुना डॉक्टर Zaheer Ahmed साहब आपने बता रहे थे कि यूनानी मेडिसिन सिस्टम भी पीछे नहीं है। कोविड के दौरान यूनानी मेडिसिन सिस्टम ही लोग इस्तेमाल कर रहे थे, यूनानी दवाइयों का इस्तेमाल भरपूर इस्तेमाल किए हैं। तो इसका कहने का मतलब ये है कि एलोपैथी ही फोर फ्रंट पे नहीं है, बल्कि आयुष के जितने भी मेडिसिन्स हैं उनमें ख़ास तौर पर यूनानी मेडिसिन भी जो है बीमारियों के यानी मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों के इलाज के लिए कारामद साबित होता है। डॉक्टर साहब, आपका बेहद शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाएँ IMC theatre MANUU में। आज के इस प्रोग्राम में बस इतना ही। अगले प्रोग्राम में एक और शख्सियत के साथ मुलाकात होगी। बस मुझे इजाज़त दीजिए।